इस सेक्शन में मैं पहले ही आपको बता देता हूँ कि जितने भी प्रश्न हमने खोज किए हैं तो उनमें कुछ प्रश्न ऐसे भी हो सकते हैं जो डाउटफुल हो, कुछ ऐसे भी हो सकते हैं कि जो गलत बताए गए हों, क्योंकि ये इस तरह का पोर्शन है जहाँ पर जो एग्जामिनर होता है वो पता नहीं कुछ अपने पॉइंट ऑफ व्यू से पूछता है और हमारे कुछ और पॉइंट ऑफ व्यू भी हो सकते हैं। इसलिए आप जब तक ऑफिशियल आंसर की ना आए तब तक थोड़ा सा इस पोर्शन को देख लें क्या होगा क्या नहीं, पर कुछ एक प्रश्न है जो पूरी तरह से सही होंगे। तो चलिए देखते हैं उन्हें क्या क्या है। जो यहाँ पर तीसरा प्रश्न था, स्पीयरमैन के अनुसार बुद्धि के दो कारक हैं, तो बताना था कि कौन कौन से दो कारक हैं। तो इसमें जो होना था करेक्ट आंसर है ये विकल्प ए, सामान्य और विशिष्ट। स्पीयरमैन के अनुसार बुद्धि के दो कारक थे, एक था सामान्य और दूसरा था विशिष्ट। विकल्प ए यहाँ पर सही होगा। अगला क्वेश्चन है चार, बुद्धि के साथ प्राथमिक मानसिक योग्यताओं के सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। तो ये होगा था विकल्प डी, थर्स्टन। चार का डी सही होना था। अगला क्वेश्चन है पांच, इसमें पूछा गया था गार्डनर के अनुसार बुद्धि डैश आयामी है। तो ये प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है, उतना टफ प्रश्न नहीं है ये। तो पांचवें का सही होगा बहुआयामी। गार्डनर के अनुसार बुद्धि बहुआयामी होती है। पांच का सही विकल्प बी होगा। अगला क्वेश्चन है गार्डनर के अनुसार बुद्धि के डैश प्रकार हैं। तो यहाँ पर गार्डनर के अनुसार बुद्धि के प्रकार पूछे गए थे कितने हैं, तो यहाँ पर होना था विकल्प बी सात प्रकार के थे। छह का सही उत्तर बी होना था दोस्तों। अगला क्वेश्चन है एरिक्सन का किशोरों के लिए विकासात्मक कार्य है, तो क्या था ये? तो ये होना था पहचान निर्माण। सातवें का सही विकल्प ए होगा। अगला क्वेश्चन था आठ, दंड व पुरस्कार पर आधारित कोहलबर्ग के नैतिक विकास का स्तर है। तो ये क्या होना था आठवें का? तो ये होना था आठवें का बी, पूर्व पारंपरिक। आठवें का सही उत्तर बी होगा। अगला क्वेश्चन है नौवां, इसमें पूछा गया था द इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम्स के लेखक हैं। तो यहाँ पर जो सही विकल्प होना चाहिए था तो वो होगा विकल्प ए, फ्राइड। अगला क्वेश्चन है दस, इसमें पूछा गया है मानवता बल देता है। तो बताना था कि जो मानवता है किस विषय में अधिक बल देता था। तो जहाँ तक मुझे लगता है इसका सही विकल्प सी होना चाहिए, सेल्फ के ऊपर स्व को अधिक बल देता है मानवता। तो पूरा कंफर्म नहीं हूँ, जहाँ तक मुझे लगता है कि सी इसका सही विकल्प होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है ग्यारह, व्यवहार की व्याख्या में सूचना प्रकरण को आधार बनाया गया है। तो किसे बनाया गया है आधार? तो ये बनाया गया है संज्ञान संज्ञानात्मकतावाद में। क्या होगा? विकल्प ए यहाँ पर सही होगा। अगला क्वेश्चन है बारह, इसमें पूछा गया है अधिगम शिक्षण प्रक्रिया के केंद्र में डैश है, क्या होगा दोस्तों यहाँ पर? तो ये होना था अध्यापक। बारह का सही विकल्प ए होगा। आगे था प्रश्न तेरह, मनोविश्लेषणात्मक वाद के अनुसार व्यवहार की उत्पत्ति का आधार क्या है? तो ये होना था अचेतन प्रवृत्तियां। क्या था? मनोविश्लेषणात्मक वाद के अनुसार व्यवहार की उत्पत्ति का क्या आधार है? ये था अचेतन प्रवृत्तियां। तेरह का सही विकल्प ए होना चाहिए।
अगला क्वेश्चन है चौदह, इसमें पूछा गया है विकास प्रक्रिया को प्रभावित करने वाली प्रमुख ग्रंथि है। तो यहाँ पर सही विकल्प होना था विकल्प ए पीयूष। अगला क्वेश्चन है पंद्रह, पावलोव के प्राचीन अनुबंधन प्रयोग में घंटी की आवाज़ है। तो ये होगा विकल्प बी अनुबंधित उद्दीपक, बी सही विकल्प होगा पंद्रह का। अगला क्वेश्चन है सोलह, अपने ही चिंतन के आधार पर चिंतन करना है। तो यहाँ पर क्या आएगा दोस्तों? तो जहाँ तक मुझे लगता है इनमें से कोई नहीं होना चाहिए, डी इसका उत्तर हम मान सकते हैं। अगला क्वेश्चन है पहचान निर्माण किया जाता है, क्या होगा? किशोरावस्था में। किशोरावस्था में हम पहचान का निर्माण करते हैं। सत्रह का सही विकल्प सी होगा। अगला जो क्वेश्चन है अठारह, इसमें पूछा गया था पूर्व पारंपरिक अवस्था में नैतिकता का निर्धारण डैश के आधार पर किया जाता है। तो किसके आधार पर किया जाता है? दंड व पुरस्कार के आधार पर। अठारह का सही विकल्प बी होगा। अगला क्वेश्चन है उन्नीस, डैश ने व्यक्तित्व के सोलह पी एफ अनुसूची का निर्माण किया है। तो यहाँ पर जो सही विकल्प होना चाहिए था तो वो होगा विकल्प सी कैटल। उन्नीस का सी सही विकल्प होगा। अगला क्वेश्चन है सकारात्मक व नकारात्मक रूप में स्थायी व अधिगमित मूल्यांकन है। तो बीस का सही उत्तर सी होना चाहिए मेरे ख्याल से। अगला जो क्वेश्चन है इक्कीस, इसमें पूछा गया है किसी लक्ष्य के आकर्षण को बढ़ाने व घटाने वाली स्थितियां हैं। तो ये क्या होगा? तो ये होना था प्रलोभन, डी सही विकल्प होगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन है। तो ये क्या होगा दोस्तों? तो ये होगा अधिगम। बाईस का सही विकल्प ए होगा। अगला क्वेश्चन था तेईस, प्रशिक्षण के द्वारा किसी क्षेत्र में विशेष में अच्छा कर पाने की संभावना है। तो तेईस का सही विकल्प होगा अभिप्रेरणा, बी यहाँ पर सही विकल्प होगा। अगला क्वेश्चन है मैस्लो सिद्धांत में प्रथम स्तर की आवश्यकताएं हैं। तो ये होगा जैविक, चौबीस का सही विकल्प सी होगा। अगला क्वेश्चन है पच्चीस, अध्यापक द्वारा ऋणात्मक पुनर्बलक का प्रयोग विद्यार्थी के शुद्ध उच्चारण की संभावना को डैश, तो क्या करता है? बढ़ाता है, घटाता है, यथावत रखता है। तो बताना था क्या होगा यहाँ पर, तो यहाँ पर होगा घटाएगा। सही विकल्प यहाँ पर ए होना चाहिए पच्चीस का। अगला जो क्वेश्चन है छब्बीस, इसमें पूछा गया है बुद्धि व्यक्ति की वह समग्र क्षमता है जिसके द्वारा व्यक्ति सविवेक चिंतन करने, स्वदेशी व्यवहार करने तथा अपने पर्यावरण से प्रभावित रूप से निपटने में समर्थ होता है। ये कथन किसका था? तो ये कथन था वेशलर का। सही विकल्प यहाँ पर ए होगा।
अगला क्वेश्चन है, आठ वर्षीय बालक जिसकी बुद्धि लब्धि पचहत्तर है कि मानसिक आयु होगी? तो यहाँ पर सही विकल्प होगा सी, अट्ठाईस का सी, छः वर्ष। अगला क्वेश्चन है उनतीस, इसमें पूछा गया है अर्थपूर्ण संवेदना है, तो ये होगा उनतीस का प्रत्यक्षीकरण, बी सही विकल्प होना चाहिए यहाँ पर। हाँ, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए जिन्होंने ये पेपर दिया था, उनको देखने के लिए आसानी रहेगी, उनको आसान रहेगा कि कित, उनके कितने उत्तर ठीक हुए हैं, ठीक है ना। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। हाँ, यहाँ पर आपको बता दूँ, यहाँ पर अधिकतर प्रश्न वही आए हैं जिन्हें हम अपने चैनल पर डिस्कस करते थे। जैसा कि आपको पता है, जब भी कोई एग्ज़ाम होता था उसके प्रश्न पत्र को हम अपने चैनल में डिस्कस करते थे, इसलिए आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखिएगा और अगर आप कोई तैयारी कर रहे हो तो उसका आपको अवश्य इसको देखने से लाभ मिलेगा, ठीक है ना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न पूछा गया था, कांगड़ा जिला कब बना था? तो जो कांगड़ा जिला बना था तो ये बना था एक सितंबर उन्नीस सौ बहत्तर को। तो यहाँ पर जो सही विकल्प होना था 121 का, तो वो है ए। अगला क्वेश्चन पूछा गया है 122, हिमाचल प्रदेश से प्रथम सेना प्रमुख कौन थे? तो इसके बारे में भी हमने अपने चैनल पे डिस्कस किया था, जो पहले वीडियो थी उसको डिस्कस किया था कि भाई कौन थे। अगर आपने देखा होगा तो उसको अवश्य लाभ मिला होगा इसका। तो ये थे विकल्प D, general B N Sharma. तो ये थे हिमाचल प्रदेश से प्रथम सेना प्रमुख, डी सही विकल्प होगा यहाँ पर। अगला जो क्वेश्चन है 123, निम्नलिखित में से किस नदी का आयात सबसे अधिक है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प होना था तो वो था विकल्प ए, चिनाब। अगला क्वेश्चन है, हिमाचल पॉलीएंड्री नामक किताब के लेखक कौन हैं? तो 124 का सही विकल्प होगा सी, डॉक्टर डी एन मजूमदार। 124 का सही विकल्प सी होगा, डी एन मजूमदार, इनकी पुस्तक है ये वाली। आगे है, हिमाचल प्रदेश का सबसे लंबा पुल कौन सा है? तो इसे भी हमने डिस्कस किया था। तो यहाँ पर सही विकल्प होगा विकल्प बी, यमुना पुल, जो पांवटा साहिब में स्थित है। 125 का सही बी होगा। अगला क्वेश्चन था, निम्न में से किस जिले में अदरक का सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो इससे ना जाने कितनी ही बार हमने अपने चैनल पर डिस्कस किया था। तो यहाँ पर जो सही विकल्प होगा वो होगा विकल्प सी, सिरमौर में सबसे ज़्यादा अदरक का उत्पादन होता है। अगला क्वेश्चन है एक सौ सत्ताईस, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले की साक्षरता दर सबसे कम है? तो दोस्तों इसे तो हमने बहुत ही ज़्यादा डिस्कस किया था। तो इसका जो सही विकल्प होगा तो वो होगा विकल्प ए, चंबा। प्रश्न उतने कठिन नहीं थे दोस्तों, ये वही प्रश्न थे जो पहले से पूछे जाते आ रहे हैं, उतना ज़्यादा टफ पेपर नहीं था। अगला क्वेश्चन है 128, वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के मुख्य सचिव कौन है? तो ये होंगे विकल्प बी, राम सुभग। सुभग भी बोल सकते हैं या राम सुहाग भी बोल सकते हैं। 128 का सही विकल्प बी होगा।
अगला क्वेश्चन है, वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? तो ये भी हमने बहुत बार डिस्कस किया था, तो ये हो जाएंगे एक सौ उनतीस का बी, राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर। इसे तो पता नहीं कितनी बार डिस्कस किया है हमने। आगे है, हिमाचल प्रदेश का प्रथम कॉमेडी सीरियल कौन सा था? तो ये होगा विकल्प बी, चंदू नंदू। इसे हमने डिस्कस नहीं किया था, ये नया प्रश्न है। हिमाचल प्रदेश का प्रथम कॉमेडी सीरियल था चंदू नंदू, विकल्प बी सही होगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है, पहाड़ी चित्रकला नामक किताब के लेखक कौन होंगे? तो यहाँ पर जो सही विकल्प होगा तो वो होगा विकल्प सी, किशोरी लाल वैद्य। इसे भी हमने डिस्कस किया था, एक सौ इकतीस का सही विकल्प सी होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन आर्किटेक्ट ऑफ हिमाचल के नाम से जाने जाते हैं? तो ये भी डिस्कस किया था, तो सही विकल्प होगा एक सौ बत्तीस का D, doctor B S Parmar. जो डॉक्टर बी एस परमार है, इन्हें हिमाचल के निर्माता के तौर पर जाना जाता है और यही हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री भी थे और इनका संबंध था सिरमौर जिले से, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है एक सौ तैंतीस, जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर कौन थे? इसे भी हमने डिस्कस किया था दोस्तों, तो ये थे विकल्प डी, ऋषभनाथ। एक सौ तैंतीस का सही विकल्प डी होगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है एक सौ चौंतीस, धारा तीन सौ सत्तर को कब समाप्त किया गया था? तो एक सौ चौंतीस का सही विकल्प होगा विकल्प ए, क्या था? पाँच या छः अगस्त दो हज़ार उन्नीस को, पाँच छः अगस्त दो हज़ार उन्नीस सही विकल्प होगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है एक सौ पैंतीस, नवनिर्माण आंदोलन किस राज्य से शुरू हुआ था? तो यहाँ पर सही विकल्प होगा गुजरात। एक सौ पैंतीस का सही विकल्प ए होगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ छत्तीस, इसमें पूछा गया है आया राम और गया राम की राजनीति कहाँ शुरू हुई थी? तो एक सौ छत्तीस का सही विकल्प होगा हरियाणा में, सी सही विकल्प होगा यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है एक सौ सैंतीस, वर्तमान में भारत के शिक्षा मंत्री कौन है? तो जो वर्तमान में भारत के शिक्षा मंत्री होंगे तो ये होगा सी, धर्मेंद्र प्रधान। एक सौ सैंतीस का सी सही विकल्प होगा। अगला क्वेश्चन है एक सौ अठतीस, अयोध्या में बाबरी मस्जिद का ढांचा कब गिराया गया था? तो ये गिराया गया था छः दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में, ठीक है ना। कब गिराया था? छः दिसंबर, छः दिसंबर नाइनटीन नाइन्टी टू। अगला क्वेश्चन है, कौन से देश तीसरे विश्व के नाम से भी जाने जाते हैं? तो ये होंगे विकासशील देश। एक सौ उनतालीस का सही विकल्प सी होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सी संस्था भारत में डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म संचालित करती है? तो इसका सही विकल्प हो जाएगा नागरिक उड्डयन महानिदेशालय। एक सौ चालीस का सही विकल्प बी होगा।
अगला क्वेश्चन है, भारतीय जनसंघ के संस्थापक कौन थे? तो ये होंगे विकल्प सी डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी। 141 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कालेलकर आयोग स्थापित किया गया था, तो ये कब स्थापित किया गया था? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा एक जनवरी उन्नीस सौ तिरपन में। 142 का सही विकल्प ए होगा, जनवरी उन्नीस सौ तिरपन में कालेलकर आयोग स्थापित किया गया था। अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन ब्लू स्टार कब शुरू किया गया था? तो यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा उन्नीस सौ चौरासी में। और कहाँ पर है ये ऑपरेशन ब्लू जो ब्लू स्टार शुरू किया गया था? तो ये किया गया था आपके पंजाब में, ठीक है ना, पंजाब गोल्डन टेम्पल में। ये हुआ था इंदिरा गांधी के समय में, ठीक है, इसको भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, बोडो समस्या किस राज्य से संबंधित है? तो जो बोडो समस्या रहेगी तो ये थी आपके विकल्प सी असम में। 144 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आसियान की स्थापना कब की गई थी? तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा 145 का, तो ये होगा विकल्प डी उन्नीस सौ सतासठ में। अगला क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया में टेस्ट शतक लगाने वाली पहली भारतीय क्रिकेटर कौन बनी है? तो ये हो जाएगा स्मृति मंधाना। 146 का सही विकल्प डी हो जाएगा। आगे है, कानू सन्याल किस आंदोलन से संबंधित थे? तो ये थे नक्सलवाद से, विकल्प ए यहाँ पर सही हो जाएगा। आगे है 148, वर्तमान में गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? तो ये है विकल्प ए, 148 का सही विकल्प ए हो जाएगा भूपेंद्र भाई पटेल। आगे है एक सौ उनचास, भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो ये की गई थी आपके 1993 में, उन्नीस सौ तिरानवे में इसे शुरू किया गया था। एक सौ उनचास का सही विकल्प ए हो जाएगा। आगे है, नानावती आयोग संबंधित है, तो ये किससे संबंधित है? तो ये हो जाएगा सिख विरोधी दंगों से। 150 का सही विकल्प ए।